गुरुदेव, एक कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात करते हैं।
बेशक बेटा।
हेलो जी, जय माता दी।
हेलो, जय माता दी मैडम।
जी, आप अपने बारे में जानना चाहते हैं?
हाँ मैडम, अपने बारे में और बीवी के बारे में।
जी, तो सबसे पहले आप अपनी डिटेल हमें दे दें।
अ, मैडम अ, मेरी जन्म तारीख है छब्बीस एक उन्नीस सौ नब्बे,
26/1/1990। जी, समय?
छः बज के छियालीस मिनट पीएम,
ये सुब पीएम 46 में। जी, जन्म का स्थान?
नासिक, महाराष्ट्र।
नासिक। जी, क्या प्रश्न है आपका?
मैडम अ, अभी मैं दो डेढ़ दो साल से मैं जॉब में से हूँ और मेरे पैसे फंसे भी हुए हैं।
तुम्हारी शादी कब हुई बेटा?
गुरुजी अट्ठाईस साल में।
अट्ठाईसवें साल में।
हाँ हाँ।
ठीक है, इधर ये हो गया। अभी तुम्हारे घर में बीमार कौन कौन है?
गुरुजी बीवी बीवी बीमार है।
हम्म, और तुम्हारे बच्चा हुआ?
गुरुजी अभी मैं हॉस्पिटल में हूँ, आज उसकी क्रेटिंग चालू है।
चलो दाता सुखते। तुम्हें गुस्सा कितना आता है बेटा?
गुरुजी बहुत आ, मैंने बहुत मीडियम कर दिया।
इसके अंदर ये जो अभी समय चल रहा है, ये इन्होंने क्योंकि शादी अट्ठाईसवें साल में करी है, इसलिए आगे इनका भविष्य ठीक है, हो जाएगा।
हम्म। जी,
पहले करते तो बेटा शायद ये सारी जिंदगी कामकाज के लिए, रिश्तेदारी के सुख के लिए, अपनों के सुख के लिए सब मामले खराब हो जाते। तो ये चीज़ इनकी ठीक रही।
हम्म। जी।
मैंने बच्चे का पूछा भी इसलिए, कारण ये कि बच्चे का समय तो चल रहा है, लेकिन उसमें कॉम्प्लिकेशंस भी आ सकती हैं, ये भी योग है इनकी कुंडली में।
जी।
तीसरा, तुमने देखा होगा कि मैंने अभी इनसे सवाल ये कर रहा था कि खानदान में कोई मेंटली रिटायर्ड या मेंटली सिक तो नहीं था, हम्म?
हम्म।
ऐसा कुछ हो सकता है इनकी कुंडली में, क्योंकि मंगल, बुध और राहु आपस में टकराव पे बैठे हैं, तो ये चीज़ ये पैदा करते हैं।
हम्म।
हम्म? अब इस वक्त का जो इन्होंने कहा कि कामकाज के लिए शनि का समय, बृहस्पति की टक्कर, अगर ये आप किसी भी सूरत में हो सके तो बेटा अपने घर वालों से अलग मत होना, अपने भाई से, पिता से, बाकी के जो हालात हैं उनसे अलग मत होना, वरना मामले कमजोर रहेंगे। नौकरी के योग अभी भी बहुत अच्छे बैठे हैं, तुम चिंता मत करो, नौकरी बहुत अच्छी लगेगी और बहुत शानदार जाओगे। लेकिन है क्या, जितना तुम्हारे घर के अंदर बहुत सारी किताबें रखी हुई होंगी, अलमारी में, रैक में, बेड में, उतनी ही तकलीफ तुम पाओगे, तुम्हारा काम कोई स्टेबल नहीं रहेगा। जितना मनी प्लांट, रबड़ प्लांट, तुलसी, शंख, सीप, पौड़ियाँ, ढोलकी, तबला, सितार, गिटार तुम्हारे घर में रहेगा, उतनी ही तकलीफें रहेंगी।
और इनके साथ में तुम्हारे बुजुर्गों को बीमारी लगना और घर के अंदर क्लेश का वातावरण बनना बनना और कामकाज की खराबी होना, ये बड़े मामूली उपाय से ये ठीक किया जा सकता है। समझ गए?
जी।
इतनी सारी तकलीफें हैं लेकिन बहुत ही मामूली उपाय से ठीक किया जा सकता है। तो इसलिए मैं तुम्हें इतना ही कहना चाहूँगा, काम की चिंता मत कर, ये दो छोटे छोटे से उपाय सब अच्छा। और अगर आगे भी जो मैंने अभी चीज़ें तेरे को बोली, अगर बेटा ये तुमने घर पे नहीं रखी तो तुम्हारा पूरा घर परिवार ही अच्छा रहने वाला है, वरना घर में हमेशा ही प्रॉब्लम रही है और आगे भी रहेगी। ठीक है? तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले सात नारियल पूजा वाले लेकर के उनको जल प्रवाह कर दो। चांदी का एक चकोर टुकड़ा कम से कम एक तोले का हो, वो बनवा के अपनी जेब में ओपन रखना, किसी पर्स में या पन्नी में बिल्कुल नहीं रखना। वो जो घी वाला टिन आता है, पीपा आता है, प्लास्टिक वाला नहीं, जो टिन का होता है, उसके अंदर गंगा जल भर के सोलह लीटर के करीब उसमें गंगा जल आता है और उसके अंदर चार चांदी के चकोर टुकड़े डालकर ढक्कन को सील करके, ठीक है, कली से या पीतल के टांके से कली के साथ हो जाता है, उसको अपने घर पे रखो।
जी जी। हाँ जी।
अगर वो लीक हो जाए तो दूसरा कनस्तर में आप डाल सकते हो। इसकी जगह आप स्टील का वो जो जार आता है बड़ा, उसके अंदर भी रख सकते हो, उसे भी सील करवाना पड़ेगा कली से। अब आगे, हर रविवार बंदरों को गुड़ गेहूं डालना बहुत जरूरी है। तांबे का छेद वाला पैसा एक अपने गले में डालो, चाहे सोने की चेन में चाहे सफेद धागे में, और छह दिन के लिए ये बीच में से नाक छेदन करवाना और छह दिन के बाद चांदी डालो या सोना डालो, वो निकाल के बाहर फेंक देना, ये उपाय है। और हर महीने के पहले सोमवार को एक काला सफेद कंबल उसको दान देना। मात्र इतने से उपाय हैं बेटा तेरे। और ये उपाय होने के बाद घर से कलेश, बीमारी सब निकल जाएगा। जिम्मेवारियां तो अपनी तुमने उठानी है, वो एक अलग बात है कि खर्चे ज़्यादा लिखे हुए हैं, लेकिन कामयाबी लिखी है। और अगर सबको खुल के पैसा बांटोगे तो तुम गरीब बनोगे, और अगर हिसाब किताब लगा करके और असूलों में बंध के चलोगे तो बेटा भविष्य में तुम अमीर बनोगे। तुम्हारी कुंडली सिर्फ इस एक लॉजिक के ऊपर तुम्हें अमीर और गरीब बना रही है। तो इसको करो बेटा, दाता जरूर तुम्हें सुखी रखेगा। खुश रहे प्रभु।